चलिए सर एक क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही बेटर क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन में कैसे रहेगा नहीं रहेगा सारी बातें करेंगे। हालाँकि इस क्वेश्चन की अगर हम खास बात की बात करें सर, खास बात क्या है इस क्वेश्चन में कि आपको इस क्वेश्चन में फिक्स कॉस्ट नहीं बताया जाएगा। पढ़ लेते हैं क्वेश्चन, चलिए पहले। कहता है द बजट ऑफ आपका Jupiter electronic limited flexible budget है। द कंपनी, इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, कहता है द कंपनी वन प्रोडक्ट, कोई प्रोडक्ट है D D E T X, direct material सात सौ रुपये पर, सात रुपये पर यूनिट। यानी सर यहाँ पे दो मटेरियल है, देखिए इनडायरेक्ट मटेरियल है, इनडायरेक्ट कुछ खर्चे तो दे रखे हैं, यानी ये अलग से खर्चा है एक seven per unit. Direct labour two point five, तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ direct material seven rupees, direct labour two point five, two point five per hour, H R लिख दिया। And required one point six hour produce to D T X, और एक यूनिट को बनाने के लिए हमारे लगते हैं वन पॉइंट सिक्स आवर। ठीक है sir. Salesmen are paid commission one rupees per unit sold. तो सर सेल्समैन का कमीशन भी ले लेते हैं एक रुपये। Fix selling and admin expense eighty five thousand, selling expense and admin expense, selling and admin, sir fix बोल दिया है एटी फाइव, तो सर ये एटी फाइव ही रहेगा। Manufacturing overhead estimated following amount under the specific volume, कुछ अलग से खर्चे और भी हैं, जैसे indirect material, indirect labour, inspection cost, maintenance supervisor, depreciation, engineer service, total manufacturing overhead. और आपको ये बनाना है 140 यूनिट पे बजट, और हमें जो खर्चे दे रखे हैं ये दे रखे हैं 120 और 150 पे, यानी 20 50 और बनाना है हमें 140 पे। चलिए सर कैसे बनेगा ये बजट? सर देख लेते हैं इस बजट को भी। ठीक है, एक दो तीन, तीन तो है हमारे पास। चलिए सर ये लीजिए, यूनिट की बात कर रहे हैं ये, तो यूनिट 120 पे यहाँ बना देंगे, 140 पे यहाँ पे, 150, और रिक्वायरमेंट है 140 पे, 140 का रिक्वायरमेंट। हालाँकि ये दोनों वाले मैं बनाना नहीं चाहता, एग्जामिनर को इससे मतलब भी नहीं है, सिर्फ मैं इसलिए बना रहा हूँ आपको कंपैरिजन पता चल जाए। पर्टिकुलर सबसे पहले हम ले लेते हैं सर वेरिएबल कॉस्ट, है ना, फिर ले लेंगे सेमी वेरिएबल, फिर ले लेंगे अपन फिक्स कॉस्ट। ठीक है, चलिए सर बिल्कुल ठीक, फर्स्ट क्लास देखते हैं। <clears throat> यहाँ पे सबसे पहले डायरेक्ट मटेरियल, सर सेवन रुपीज़ दे रखा था तो हर किसी को सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, हर किसी को सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी वन ट्वेंटी इंटू में सेवन यानी एट फोर्टी, वन फिफ्टी इंटू में सेवन टेन फिफ्टी, वन फोर्टी इंटू में सेवन नाइन एट्टी। क्लियर है ये? चलिए अगला है डायरेक्ट लेबर। सर ये कहता है ढाई रुपया, तो वन ट्वेंटी। अब एक बात ध्यान रखिएगा, ढाई रुपये पर आवर है, टू पॉइंट फाइव पर आवर। एक यूनिट को बनाने में हमारा लगता है वन पॉइंट सिक्स आवर, तो हमें वन ट्वेंटी यूनिट को बनाने में लगेगा इंटू में वन पॉइंट सिक्स आवर, तो वन ट्वेंटी इंटू में वन पॉइंट सिक्स आवर, तो वन नाइन्टी टू आवर लगेंगे, यानी एक लाख बीस हज़ार यूनिट बनाएंगे। एक यूनिट को बनाने में कितना लगेगा सर? एक यूनिट को बनाने में लगेगा वन पॉइंट सिक्स। तो हमने मल्टीप्लाई करा तो एक लाख बानवे हज़ार घंटे लग गए, और एक घंटे का मैं वेजेस पेमेंट करूँगा टू पॉइंट फाइव इंटू में two point five, that is four eighty. Clear sir? ऐसे आप मुझे वन फिफ्टी का निकाल के बताइए साक्षी, आप वन फिफ्टी का निकाल के बताइए क्या आएगा। वन फिफ्टी इंटू में वन पॉइंट सिक्स, फिर उसमें इंटू कर देंगे टू पॉइंट फाइव, वन फिफ्टी इंटू में one point six, two point five, six lakh. ऐसे ही वन फोर्टी का निकाल लेते हैं, वन पॉइंट सिक्स इंटू में टू पॉइंट फाइव, फाइव सिक्सटी। डाउट है तो बताइए आप, इस वाले पॉइंट में बताइए डाउट। सिक्स लाख साक्षी ने बता दिया, नहीं डाउट है यानी। चलिए इसके बाद डायरेक्ट लेबर आ गया। डायरेक्ट लेबर के बाद हम बात करते हैं सेल्समैन की कमीशन।
सेल्समैन कमीशन एक रुपये है तो 120, 150, 140, एक रुपये है तो एक से मल्टीप्लाई कर दिया। Selling and distribution expense 85,000 fix, तो यहाँ आ जाएगा सेलिंग एंड शायद डिस्ट्रीब्यूशन ही नाम था ना, एडमिन है, सेलिंग एंड एडमिन है, मैंने डिस्ट्रीब्यूशन लिख दिया, एडमिन 85,000 रुपीज़ है। तो सर ये फिक्स अगर है तो, तो फिक्स ही है हर जगह पे। क्लियर, समझ रहे हैं आप? चलिए अब सबसे पहले हम कुछ चीज़ों को इसमें ऑब्जर्व करेंगे, ध्यान दीजिएगा। इनडायरेक्ट मटेरियल देखिए यहाँ पे चेंज हो रहा है, इनडायरेक्ट मटेरियल आप देखेंगे चेंज हो रहा है, तो सर ये तो फिक्स तो है नहीं। ये भी आपका देखेंगे चेंज हो रहा है यूनिट के बढ़ने पे, तो फिक्स तो है नहीं। ये भी देखेंगे चेंज हो रहा है तो फिक्स तो है नहीं। ये भी देखेंगे चेंज हो रहा है, फिक्स तो है नहीं। ये भी देखेंगे चेंज हो रहा है, ये भी फिक्स नहीं है। और ये देखेंगे चेंज नहीं हुआ, और ये देखेंगे चेंज नहीं हुआ। तो मतलब क्या हुआ सर? सर वेरी सिंपल, मतलब ये हुआ कि डेप्रीशिएशन और इंजीनियर सर्विस, डेप्रीशिएशन और engineer service are also fixed, वो चेक करने के बाद पता चलेगा आपको। और ये 94। क्लियर, यहाँ तक समझ में आ रहा है? ठीक है। अब एक समस्या आता है सर, ये वेरिएबल तो है इसके अंदर इंक्लूड, इन पॉइंट्स में वेरिएबल तो है, तभी तो वो यूनिट बढ़ने के साथ, लेकिन जरूरी नहीं है कि सारा का सारा वेरिएबल हो, कुछ पोर्शन फिक्स भी हो सकता है और कुछ पोर्शन वेरिएबल भी हो सकता है। समझे बात आप? तो सर यहाँ पे ऊपर क्वेश्चंस की जरूरत है नहीं तो बता देते हैं सर, कुछ पोर्शन फिक्स भी हो सकता है, वेरिएबल भी हो सकता है। तो वेरिएबल कॉस्ट का पता है क्या फॉर्मूला होता है? वेरिएबल कॉस्ट निकालने का फॉर्मूला सर नहीं पता।
सर वेरिएबल कॉस्ट होता है change in cost divided by change in unit, ऐसे सिचुएशन। तो सर चेक करना पड़ेगा। सर क्या चेक करेंगे इसमें अभी बताते हैं। आप देखिए कॉस्ट में कितना चेंजेस है, 264 से माइनस कर दें 330, तो सर छः लाख साठ हज़ार रुपीज़ का चेंजेस है। सर यूनिट में कितने चेंजेस है, तीस हज़ार का चेंजेस है। तो सर छः साठ और डिवाइडेड बाय तीस हज़ार, मतलब सर ये दो रुपये बीस पैसे की कॉस्टिंग कर रहा है वेरिएबल। अब आपको चेक करना पड़ेगा कि अगर ये दो रुपये बीस पैसे की कॉस्टिंग कर रहा है तो यानी एक लाख बीस हज़ार को जब हम दो रुपये बीस पैसे से मल्टीप्लाई करें तो ये आना चाहिए, और एक लाख पचास हज़ार को एक लाख पचास हज़ार को जब टू पॉइंट टू से मल्टीप्लाई करें तो ये आना चाहिए। चेक करना होगा हर लेवल पे। सर इंटू में टू पॉइंट टू, जी ये तो आ गया। इसके बाद 150 इंटू में 2.2, तो ये भी आ गया 330। तो सर इसका मतलब ये टोटली वेरिएबल है, ये वाला कॉस्ट जो है ना टोटली वेरिएबल है, इसमें कोई भी कंपोनेंट्स फिक्स नहीं है। तो इनडायरेक्ट मटेरियल यहाँ लिख लेते हैं, तो फिर हम इनडायरेक्ट मटेरियल लिख लेते हैं यहाँ पे, है ना सर। इनडायरेक्ट मटेरियल यहाँ पे तो 264 है, यहाँ पे 330 है, इसका निकाल लोगे। हमें चाहिए किस पे, हमें चाहिए 140 पे। तो सर 140 पे निकालने के लिए हम मल्टीप्लाई कर देंगे 2.2 से, क्योंकि वेरिएबल है। 140 इंटू में 2.2 यानी 308। समझ रहे हैं बात को? ऐसे ही दूसरे लेवल को चेक करते हैं, ऐसे ही चेक करेंगे हम दूसरे लेवल को, ठीक है ना सर। दूसरे लेवल किसको चेक किया जाए अभी बता देते हैं सर। यहाँ पे हम फिर से वेरिएबल निकालेंगे फॉर्मूला अप्लाई करके। तो चेंज जो है ना वो मैं देख रहा हूँ thirty seven five hundred divided by, इसको डिवाइड किया जाए किससे, थर्टी थाउजेंड। रेट क्या आता है, thirty seven five hundred divided by thirty, one point two five.
तो सर 1.25 को अगर मैं 120 से मल्टीप्लाई करता हूँ तो सर 150 आ रहा है, और 1.25 को ही मैं एक बार चेक कर लूँगा किससे, 150 यूनिट इंटू में 1.25, तो सर यही आना चाहिए इंटू में 150, सर यही आ रहा है। तो इसका मतलब सर ये भी टोटल वेरिएबल है इनडायरेक्ट मटेरियल। सर इसका मतलब ये भी टोटल वेरिएबल ही है इनडायरेक्ट मटेरियल, मटेरियल। सर 150 और 187 500, अगले वाले का बड़ी इजीली निकाला जा सकता है, 140 इंटू में 1.25 175। हालाँकि आपको बनाने को सिर्फ इसका बोला गया, लेकिन मैं समझा रहा हूँ ताकि आपको क्लियरिटी मिलती रहे, ठीक है। चलिए सर अब अगले को टेस्ट करते हैं। सर आ जाते हैं इंस्पेक्शन चार्ज पे। तो इंस्पेक्शन चार्ज का अगर मैं वेरिएबल कॉस्ट निकालूं तो सर क्या होगा इंस्पेक्शन चार्ज का डिफरेंस मैं देख पा रहा हूँ 90,000 माइनस में 1,12,500, यानी सर 22,500। इसको सर डिवाइड कर दो किससे, 30,000, sir divided by 30,000, rate आया 0.75। सर अगर मैं 0.75 को मल्टीप्लाई कर दूं 120 से तो 90,000 हमारा आ रहा है। अब यहाँ पे भी 150 को मैं मल्टीप्लाई करूं 0.75 से तो ये आना चाहिए 150 इंटू में 0.75, तो देखेंगे तो 1,12,500 ये भी आ रहा है। इसका मतलब सर ये भी पूरा वेरिएबल है। अभी आपको धीरे धीरे पता चलेगा मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, जब अभी आएगा तो मैं हर चीज़ को टेस्ट कर रहा हूँ, आपको ऐसे ही टेस्ट करते जाना है और आगे बढ़ना है, ठीक है ना। चलिए सर क्या है inspection charge, inspection charge 90 112 500 और 0.75 इंटू में 140 1,05,000।
चलिए सर ये भी सक्सेस हो गया हमारा। अगले पे चलते हैं। सर इतनी मेहनत क्यों, एक ही बार लिख दो ना निकाल के। देखिएगा मेंटेनेंस चार्जेस की हम बात कर रहे हैं, इधर निकाल लेते हैं मेंटेनेंस का, ठीक है ना, इधर निकालते हैं मेंटेनेंस। तो इसका डिफरेंस देखिए 84 माइनस में 102,000, दैट इज 18,000, और इसको डिवाइड करेंगे किससे सर, 30,000 से। तो अगर इसको हम 30,000 से डिवाइड करें तो 0.6 आ गया, 0.6 आ गया। अब मल्टीप्लाई करते हैं इनटू में 1,20,000। तो सर आप देखेंगे अगर हमारा वेरिएबल ये है और मैं मल्टीप्लाई करूं, अब मज़ा आएगा कहानी में। अगर मैं मल्टीप्लाई करूं, इसके लिए यहाँ लिख रहा हूं मैं कि 0.6 और मल्टीप्लाई अगर मैं कर देता हूँ सिक्सटी, वन ट्वेंटी थे, तो सर ये बनता है हमारा 72,000। बट सर यहाँ तो 84 है, तो सिंपल सी बात है माइनस एटी फोर कर दोगे, जैसे कि मैंने कहा 72 माइनस एटी फोर, यहाँ निकल के आया 12,000। तो इस कंपोनेंट्स के अंदर 12,000 फिक्स वाला पोर्शन होगा और बाकी का पोर्शन वेरिएबल वाला होगा। चेक कर लेते हैं सर, यहाँ भी आप टेस्ट कर सकते हो कि किस तरीके से बोल रहे हैं। तो मैंने क्या करा, चेक किया 150 इंटू में 0.6, तो 150 इंटू में 0.6 दैट इज 90,000, ये निकल के आया 90,000। लेकिन सर यहाँ तो 1,02,000 है, तो 90,000 वेरिएबल वाला पार्ट है और बीच का डिफरेंस 1,02,000 निकालोगे तो 12,000, तो ये तो फिक्स है। तो सर ये वाला कंपोनेंट्स कहाँ आ जाएगा हमारा सर, ये वाला कंपोनेंट सर बिल्कुल ये आ जाएगा जी सर, यहाँ आ जाएगा। क्या था हमारा, मेंटेनेंस चार्ज सर, मेंटेनेंस यहाँ पे हमारा फिक्स भी है और यहाँ पे वेरिएबल भी है। सर फिक्स है 12,000, दैट इज हर लेवल पे आपका 12,000 ही जाने वाला है। वेरिएबल है पहले लेवल का, जैसे मैंने निकाला 72,000, दूसरे लेवल का 90,000, तीसरे लेवल का निकाल लेते हैं पॉइंट सिक्स इंटू में वन फोर्टी, एटी फोर थाउजेंड।
क्या समझे आप इस बात को? कमेंट में जवाब दीजिए, क्या समझे? साक्षी समझ में आया आपको कि क्या क्या है मैंने यहाँ पे? क्लियर है? ऐसे ही मुझे सुपरविजन का भी चेक करना होगा। क्लियर, ठीक है। ऐसे ही मुझे सुपरविजन का भी सर चेक करना होगा। हर लेवल पे ऐसे क्वेश्चन में चेक किया जाता है। कैलकुलेटर रहेगा इजीली, प्रैक्टिस करोगे तो बहुत इजीली समझ में आ जाएगा। तो सर यहाँ तो मैंने भर दिया ये, इसके लिए हम यहाँ, यहाँ तो फिर यहाँ यूज़ करेंगे हम, हम क्या करें, इधर कर लेते हैं। 198, देखिए 198 डिवाइडेड माइनस में 234, तो डिफरेंस आ गया सर 36,000, डिवाइडेड बाय करेंगे 30,000, सर 1.2 आना चाहिए वेरिएबल कॉस्ट। अब मल्टीप्लाई करें 1.2 को 120 से, तो सर 144 आ रहा है, जबकि वहाँ पे 198 है। इसका जब मैंने कैलकुलेशन लिया 1.2 से मल्टीप्लाई किया तो 144 आया, जबकि 198 है। तो सर माइनस कर दो उसमें से, 54,000 फिक्स है हमारा। क्या 54,000 फिक्स है हमारा सर? ये सुपरविजन 54 फिक्स है, तो फिक्स वाले को तो सर कुछ सोचना ही नहीं है, है ना। अब वेरिएबल आपको पता है कि 1.2 है, सबको मल्टीप्लाई करते जाइए, 1.2 इंटू में 120, 144, ये था फिक्स, और इसी के नीचे लिख लेते हैं वेरिएबल 144। इसके बाद 1.2 इंटू में 150, 180, 1.2 इंटू में 140, 168। तो लीजिए सर, हमने बजट तैयार कर लिया है। इसके बाद तो देखिए डेप्रीशिएशन और इंजीनियर सर्विस है जो कि फिक्स था, समझ रहे हैं आप? जी सर। अब हमें बस टोटलिंग का प्रोसीजर करना है और नथिंग, टोटलिंग का प्रोसीजर करना है एंड नथिंग। सर इसको थोड़ा नीचे लेके आ जाते, साथ के साथ इस साथ के साथ इस, और को भी नीचे। ठीक है सर, और इस वाले पॉइंट को भी टोटलिंग करने के लिए थोड़ा सा प्रेजेंटेशन साफ सुथरा सुंदर हो जाए, दैट्स वाई। चलिए जी, यहाँ पे फिर टोटल करेंगे। ये सर टोटल रहेगा ए का, यहाँ टोटल कर लेंगे, ये टोटल कर देंगे बी का, और यहाँ टोटल करेंगे, और ये टोटल कर देंगे सी का। यहाँ पे लाइनिंग भी डाल देते। ऑल्दो कई बार एग्जामिनर आप ऐसे भी कर सकते हो कि इकट्ठा ही सबको टोटल कर दो, ज़रूरी नहीं है इसको कैटेगराइज करना। यहाँ पे टोटल कॉस्ट आ जाएगा, that is A plus B plus C. ठीक है, चलिए निकाल लेते हैं। तो इसका तो नाइन अलग अलग निकाल लेते हैं, eight forty, four eighty, one twenty, two sixty four, one fifty, ninety, उन्नीस लाख चौवालीस हज़ार। इसका आ गया उन्नीस लाख चौवालीस हज़ार, उन्नीस लाख चौवालीस। ठीक है, थोड़ा सा कंजस्टेड हो गया है बट मैंने बोल दिया है तो समझ में आ जाना चाहिए। ठीक है, अगला दस लाख पचास हज़ार, छः लाख, डेढ़ लाख, तीन लाख तीस हज़ार, बारह, चौबीस लाख तीस हज़ार। ठीक है, अगला ninety eight thousand, ninety sorry nine eighty, five sixty, one forty, three lakh eight thousand, one seventy five, five thousand, one zero five thousand, बाईस अड़सठ।
ठीक है, इसके बाद बारह बहत्तर चौवन चौदह वन फिफ्टी टू बारह दैट इज़ वन फोर्टी सुपरविज़न में वन नाइन्टी एट है। सॉरी ये गलत हो गया, ये वन फोर्टी है। हम्म, एक ज़ीरो और आएगा, one twenty seventy two three four thousand three eighty six one eighty fifty four thousand three triple four triple zero बारह हज़ार eighty four thousand fifty four eight thousand तीन लाख बारह हज़ार मैंने ले लिया, एक लाख एक मिनट बारह हज़ार थ्री थर्टी सिक्स आएगा ये सर, आएगा थ्री थर्टी सिक्स। अगेन ये गलत हो गया, आज क्या हो रहा है, बारह हज़ार टू सेवेंटी एट आएगा, टू सेवेंटी बारह हज़ार थ्री वन एट, ये ठीक sir. Eighty five thousand ninety thousand, सबसे मज़ा इसी में ही आता है। Two sixty nine, two sixty nine क्योंकि फिक्स है सर ये टू सिक्सटी नाइन। अब टोटल कर देते हैं, nineteen forty four thousand plus में two seventy eight thousand plus two sixty nine thousand, sir चौबीस लाख इक्यानवे हज़ार, चौबीस लाख तीस हज़ार प्लस में three three six two sixty nine, तीस लाख पैंतीस हज़ार। अगला बाईस अड़सठ इकतीस अठारह टू सिक्सटी अट्ठाईस लाख पचपन हज़ार, तीन ज़ीरो, ध्यान दीजिएगा तीन ज़ीरो।
तो लीजिए सर इसका आंसर आ गया। Sir two sixty eight, one forty eight, five hundred, चौदह लाख पचास हज़ार। साक्षी किसका बता रहे हो आप? उन्नीस लाख चवालीस हज़ार, चौदह लाख पिचासी हज़ार। चौदह लाख पिचासी हज़ार किसका बताया आपने? एक और बताओगे साक्षी आपने fourteen lakh eighty five thousand किसका बताया है? Sir V C one forty four, sir supervision V C, supervision V C का बता रहे हैं वन फोर्टी फोर। कौन से का कितने यूनिट पे बता रहे हो आप? चेक कर लेते हैं वीसी। सर सुपरविजन हमारा है one point two fifty, one point two, one forty, नहीं वन सिक्सटी एट ही आ रहा है। एक बार चेक करो साक्षी दोबारा, हम वन पॉइंट टू से लेके चल रहे हैं। One point two into one twenty, one point two into में one twenty, right right right, one forty four, ठीक है। तो चार हज़ार बढ़ जाएंगे, दैट इज़ ये हो जाएगा हमारा एटी टू, चार हज़ार बढ़ जाएंगे, दैट इज़ ये हो जाएगा नाइन्टी, ठीक है। कर लेते हैं one thirty two, twelve thousand seventy, one forty, one eighty two, two eighty two. Clear? अब क्लियर है साक्षी सारा? चलिए।